हेलो दोस्तों, welcome to InfoTech Hub. InfoTech Hub channel में आपका स्वागत है। इस चैनल पे आपको कंप्यूटर और इंटरनेट से रिलेटेड चीज़ें और मोबाइल से रिलेटेड चीज़ें बताई जाती है और नई नई टेक्नोलॉजी की नई नई इन्फॉर्मेशन दी जाती है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आ सके। Thank you very much.
Hello दोस्तों, आज हम देखेंगे कि आईटीआई के लिए आपको अगर फॉर्म भरना है, यानी directorate of vocational education training Maharashtra, यानी इंडियन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग के लिए आपको फॉर्म भरना है। इंडियन ट्रेनिंग टेस्ट के लिए अगर आपको फॉर्म भरना है, यानी आईटीआई के लिए फॉर्म भरना है, तो सबसे पहले आपको जाना है admission.dvet.gov.in के ऊपर में। इस तरीके से वेबसाइट ओपन हो जाएंगी। ओपन होने के बाद आपको जाना है न्यू रजिस्ट्रेशन पे, यानी यहाँ पे जो आपको दिख रहा है न्यू कैंडिडेट, यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है फॉर्म को पूरी तरीके से फिल करना है। जो भी आपने आपका पूरा डिटेल है यहाँ पे आपको डाल देनी है। डालने के बाद में पूरा फॉर्म भरना है। उसके बाद जो फ़ोटो वगैरह डालना है वो किस तरीके से करेंगे वो हम देखेंगे। यहाँ पे हमने सबसे पहले हमने कोई एक नाम डाल दिया। नाम डालने के बाद में उसकी डेट ऑफ बर्थ वगैरह जो भी डालना है वो आप डाल सकते हैं। यहाँ पे हम डाल रहे हैं जो भी डेट ऑफ बर्थ है। उसके बाद में आपका मोबाइल नंबर, आपका जो मोबाइल नंबर है वो डालें। उसके बाद में फिर सेकंड मोबाइल नंबर, फिर आपका जो है दूसरा मोबाइल नंबर, यानी पहले दो बार आपका एक ही नंबर डालना है। और उसके बाद में जो है नाम जो है प्रॉपरली लिखे। उसके बाद में यहाँ पे आपका लास्ट नेम, अगर आपका जो भी लास्ट नेम सरनेम जिसको बोलते हैं हम, फर्स्ट नेम में सिर्फ अपना पहला नाम लिखना है आपको। उसके बाद में लास्ट नेम में, उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ जो आपने डाली थी यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। डेट ऑफ बर्थ के बाद मोबाइल नंबर और यहाँ पे आपका जो है ईमेल आईडी आपको यहाँ पे ऐड करना है। मोबाइल ईमेल आईडी जो है स्मॉल लेटर में रहता है, लेकिन जनरली यहाँ पे ये होता है कि आपको सारे लेटर कैपिटल दिखेंगे। फिर पासवर्ड आपको डालना है, जो भी आपको पासवर्ड डालना है, पहला लेटर कैपिटल लिखिए, दूसरे बाद में बाकी जो है स्मॉल लिख ले। उसके बाद में जो है फिर से वही ईमेल आईडी डाल दे जो आपने पहले डाला था। मोबाइल नंबर यहाँ पे डालने के लिए आपको सेकेंडरी मोबाइल नंबर जो है इस तरीके से डाले। उसके बाद में ये कैप्शन कोड आपको दिखाई देगा, यहाँ पे आप कैप्शन कोड डाल दें।
उसके बाद रजिस्टर now पे क्लिक कर दें। जैसे हम रजिस्टर now पे क्लिक कर देते हैं तो वहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा कि आपका जो ऑप्शन है वो भरा गया है। रजिस्टर now पे क्लिक करने के बाद में ये आपका एक रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ पे जनरेट होगा। ये आईडी को याद रखना है, ये आईडी आपको जो है लिख के रख लेनी है या फिर कहीं एक फ़ाइल में उसे कॉपी कर ले। जैसा कि हम यहाँ पे देख रहे हैं कि एक फ़ाइल है अपने पास में, इसमें हमने कॉपी कर लेना है। यहाँ पे हमने वो आपका जो रजिस्ट्रेशन आईडी है उसको ले लिया और लेने के बाद में जो है आपको याद रखना है पासवर्ड जो आपने डाला था वही पासवर्ड डाले। उसके बाद में लॉगिन बटन पे क्लिक करें। लॉगिन बटन पे क्लिक करने के बाद फिर आपका जो लॉगिन आईडी है वो डाले, पासवर्ड जो आपका था वो डाल दे। फिर जो ये कैप्शन कोड आपको दिखाई दे रहा है, ये कैप्शन कोड आपको डालना है। उसके बाद लॉगिन बटन पे क्लिक कर देना है। जब हम लॉगिन बटन पे क्लिक करते हैं इस तरीके से पेज आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ पे जाने के बाद आपको सबसे पहले करना ये है कि ये है एप्लीकेशन फॉर्म, इस पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद में जो है सारी इन्फॉर्मेशन जो हमारी रहती है वो हमको फिल करनी है। जैसा यहाँ पे हम देख रहे हैं कि यहाँ पे हमें जेंडर सेलेक्ट करना है। उसके बाद में यहाँ पे हमारा मदर टंग जो लैंग्वेज है वो हमने ले लेनी है। उसके बाद में यहाँ पे धर्म जो आपका है वो आपने सेलेक्ट करना है, कास्ट जो आपकी वो सिलेक्ट करना है और आपके टीसी पे जो नाम है मुस्लिम मुसलमान जो भी लिखा है वो आपने लिख लेना है। उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। जब हमें इस तरीके से नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे हमें अपना पूरा एड्रेस डाल देना है। उसके बाद में जो है स्टेट सिलेक्ट करनी है, डिस्ट्रिक्ट हमारा जो लेना है हमको, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है वो आपने सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है। उसके बाद में आपको फिर से अगर आप किसी विलेज में रहते हैं तालुका में तो वो लेना है, अगर आप शहर में रहते हैं तो वो लेना है। फिर उसके बाद में आपका जो डिस्ट्रिक्ट है वो हमने लेने के बाद में यहाँ पे जो है आपका पिन कोड डाल देंगे और उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। जब हम नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं फिर से आपको एक ऑप्शन फॉर्म आ जाएगा, यानी तीसरा पेज आपका यहाँ पे ओपन होगा। इस तरीके से जो है 7 पेजेस आपके ओपन होंगे। यहाँ पे हमने ये दिया है कि क्या आपके अंदर में ऑप्टिमल कैंडिडेट है तो वहाँ पे हमने नो क्लिक कर देना है। और उसके बाद में यहाँ पे आपको जाना है, आपका फादर का पूरा नाम लिखना है, मदर का नाम, उसके बाद में उनका सरनेम, उसके बाद में आपका जो है बोर्ड जो आपका जो ऑक्यूपेशन है जो भी आपके फादर करते हैं वो आपको डाल देना है यहाँ से सिलेक्ट करके। अगर सेल्फ एम्प्लॉयड है सेल्फ एम्प्लॉय, मम्मी कुछ नहीं करते तो not employed लिखेंगे। उसके बाद में इनकम डालना है आपको, जो भी आपका इनकम है साल का। उसके बाद में यहाँ पे सिलेक्ट करना है डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद में यहाँ पे तालुका, उसके बाद में यहाँ पे सिलेक्ट करना है आपका जो भी तालुका मम्मी का जो है, यहाँ फादर का या मम्मी का। उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। जब हम नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं तो आपका फॉर्म नंबर 4 आएगा, यानी स्टेप 4 आ जाएगा। स्टेप 4 के अंदर में डिफेंस कैटेगरी की इंफॉर्मेशन आपको डालनी है, अगर है तो डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो नहीं डालना है। अगर आपने कोई ड्राइंग का कोर्स किया है तो यहाँ पे हमने उस कोर्स का नाम लिख लेना है, नहीं किया है तो उसे ब्लैंक छोड़ देना है। इसके अंदर अगर कोई स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट है, यहाँ से हमने यस करके स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट लेना है। कैटेगरी में आते हैं गवर्नमेंट की कोई कोर्स किया है, यहाँ पे हमने सिलेक्ट करना है। इस फॉर्म को प्रॉपरली भरे, जो आपका एडिशनल वेट फॉर्म है यानी आपका जो 4 नंबर का स्टेप है उसे प्रॉपरली भरे। अगर आपको यहाँ पे कुछ इस किसी कैटेगरी में आप नहीं बैठते हैं तो नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। जब आपने नेक्स्ट बटन पे क्लिक किया तो स्टेप 5 आ गया। वहाँ पे आपको पूरी डिटेल डालनी है आपकी क्वालिफिकेशन की। यहाँ पे हमने पहले डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है, उसके बाद में यहाँ पे अपना तालुका, फिर उसके बाद में फिर आपका जो डिस्ट्रिक्ट, जिस शहर में आप रहते हैं उस गांव का नाम। आपने 10वीं जो है अगर महाराष्ट्र से किया है तो यस कर लेना है, अगर आपने बाहर से किया है तो इसे नो करेंगे। 10वीं पास है अगर आप तो यस किया हमने। उसके बाद में यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, ये ऑप्शन आपको प्रॉपरली पढ़ने हैं और पढ़ने के बाद में जो है आगे बढ़ना है। उसके बाद में हमने यहाँ पे फर्स्ट लैंग्वेज, अगर मैक्स एक चीज़ का ध्यान रखिए कि अगर उर्दू मीडियम है तो यहाँ पे लैंग्वेज फर्स्ट लैंग्वेज जो भी आपका है, गुजराती हो, उर्दू है, मराठी है, जो भी है वो आपको वहाँ पे लिखना है। उसके अंदर में आउट ऑफ यहाँ पे 100 में से कितने मार्क मिले आपको वहाँ लिखना है, हिंदी में कितने मिले आपको, उसके बाद में इंग्लिश में कितने मिले 100 में से वो लिखना है आपको। उसके बाद में सोशल साइंस में कितने मिले आपको, उसके बाद में मैथमेटिक्स में कितने मिले आपको, कितने में से मिले आपको, फिर उसके बाद में साइंस में आपको कितने मिले। उसके बाद में इस तरीके से आपका फॉर्म फिलअप हो गया, ये आपका परसेंटेज आ गया, आपके टोटल मार्क आ गया। आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जब हम नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं तो आपकी स्टेप 6 आ जाती है, प्रीवियस ट्रेनिंग यहाँ पे डिटेल दिया है, यानी आपने अगर कोई आईटीआई का कोर्स किया है तो यहाँ पे यस करना है और उसकी पूरी डिटेल यहाँ से फिल करनी है, और अगर आपने नहीं किया तो नो करके नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर दे। जब हम नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं इस तरीके से फॉर्म आपका फॉर्म नंबर 7 आएगा, यानी स्टेप 7 पे आएंगे। स्टेप 7 पे हमने शहर सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका शहर है, डिस्ट्रिक्ट है, वो तालुका है, वो सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे हमने एक्सेप्ट बटन पे क्लिक करना है। ऑटोमेटिकली यहाँ पे दिखाई देता है आपके डिटेल। अगर आपने तालुका का नाम लिखा था तो वहाँ पे तालुका आएगा और आपने डिस्ट्रिक्ट लिखा है तो यहाँ पे शहर का नाम आ जाएगा। एक्सेप्ट एग्रीमेंट करके नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। जब हम नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको पूरी डिटेल दी गई है कि आपका जो एप्लीकेशन नंबर है ये है, आपका नाम ये है और आपको करना ये है। इसका जो प्रिंट आउट है वो ले जाके जो है आपको पॉलिटेक्निक कॉलेज में दिखाना है और वहाँ पे जाके आपको 100 रुपये भरना है। उसके बाद option form भरा जा सकता है। option form भी किस तरीके से भरेंगे वो भी हम देखेंगे। यहाँ पे हमने जनरेट PDF पे क्लिक कर देना है। जनरेट PDF पे जब हम क्लिक करते हैं तो कुछ देर टाइम लेता है और आपका जो PDF है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाता है। और डाउनलोड होने के बाद में आपका जो PDF है हमको इस तरीके से दिखाई देता है, जिसके अंदर में पूरी डिटेल है। यहाँ पे हमने पूरी डिटेल इसके अंदर में आ गई है, ये डिटेल आपने देख लेनी है और उसके बाद उसका प्रिंट आउट निकाल लेना है। प्रिंट आउट निकालने के बाद में इस तरीके से हमने प्रिंट बटन पर जाके प्रिंट आउट ले लिया और प्रिंट लेने के बाद में इस प्रिंट आउट को और पूरे डॉक्यूमेंट को ले जाके पॉलिटेक्निक कॉलेज में कंफर्म करना है और कंफर्म किए बाद में option form भरना है। तो option form किस तरीके से भरेंगे वो भी हम देखते हैं। तो अभी ये जो हम देख रहे थे ये बेसिक इन्फॉर्मेशन थी कि एप्लीकेशन किस तरीके से करना है, एप्लीकेशन किस तरीके से करना है आईटीआई के लिए, यानी आईटीआई इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग के लिए आपको फॉर्म भरना है तो किस तरीके से भरेंगे। अब option form कैसे भरना है वो आगे हम देखते हैं। तो फिर एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट होने के बाद आपको करना यह है कि आपको जो है उस आईटीआई कॉलेज में जाना है जिस जो शहर का आपने भरा है फॉर्म, और वहाँ जाके फैसिलिटी सेंटर पे आपको कंफर्म करना है। कंफर्म किए बाद में आपको option form स्टार्ट होगा। स्टार्ट होने से पहले आपको कंफर्म करना है, पूरा फॉर्म भरने के बाद प्रिंट आउट लगानी है और पूरे डॉक्यूमेंट लगाकर जो है आपको फैसिलिटी सेंटर पे जाकर कंफर्म किया करना है। कंफर्म होने के बाद ही आपका जो है option form स्टार्ट होगा। option form स्टार्ट होने के लिए आपको करना ये वही है कि आपको लॉगिन पे जाना है। जिस तरीके से हम लॉगिन पे गए थे, अभी हमने लॉगिन पे जाने के बाद में हमने अपना जो लॉगिन आईडी आपको प्रिंट आउट में मिला है या जो आपको मैसेज आया है या जो फिर ईमेल आया है वो आपने ले लेना है और उसके बाद में आपका पासवर्ड आप वहाँ पे ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद आपको करना ये है कि वहाँ पे कैप्शन कोड जो आपको दिखाई दे रहा है वो कैप्शन कोड आपको डाल देना है और उसके बाद लॉगिन करना है। जब हमने लॉगिन बटन पे क्लिक कर दिया तो क्लिक करने से होगा ये कि आपका फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा और उसके बाद में आपको option form पे क्लिक करना है। option form पे क्लिक करने के बाद आपको कॉलेज सेलेक्ट करना है, गवर्नमेंट लेना है, प्राइवेट लेना है या फिर जो भी आपको लेना है, तालुका वाइज लेना है या फिर डिस्ट्रिक्ट वाइज लेना है, वो हमने सेलेक्ट कर लेना है। और वहाँ पे जो है आपको जो है तालुका, डिस्ट्रिक्ट और जो भी आपको डिटेल्स है वो पूरी सिलेक्ट करनी है और उसके बाद सर्च करना है। सर्च करने से होगा ये कि आपका जो फॉर्म भरा गया था option form में, तो उस कॉलेज वो शहर में अगर option form अवेलेबल है तो आपको जो है वो कॉलेज के नाम वहाँ पे दिखाई देने लगेंगे। लेकिन अगर नहीं है तो हमको करना ये है कि आपको फिर से ऑप्शन सिलेक्ट करने हैं। सिलेक्ट करने के बाद में उसके अंदर में डिस्ट्रिक्ट को चेंज कर लेना है। चेंज करने के बाद में सर्च ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसा हमने गवर्नमेंट के कॉलेज देखे, एक ही कॉलेज है यवतमाल में, तो वो हमने देख लेना है। उसके बाद में यहाँ पे ऑप्शंस की लिस्ट आएंगी और लिस्ट आने के बाद में आपको करना ये है कि सबसे पहले जो आपको फॉर्म भरना है, यानी जिस ट्रेड के लिए आपको सिलेक्शन करना है उसे सेलेक्ट कर लेना है। इस तरीके से आप जो है 5 से 7 ऑप्शंस जो है हमने सेलेक्ट करने हैं, जो भी आपको चाहिए उस पर क्लिक कर देना है आपको।
और जब सारे के सारे ऑप्शंस वहाँ पे कंप्लीट हो जाए, यानी आपने 4-5 ऑप्शन जो भी लेने थे, जैसा वेल्डर वगैरह जो यहाँ पे दिख रहे हैं, फिटर है और जो जो भी ऑप्शंस है, वो सारे ऑप्शंस आपने ले लेने के बाद में जो है आपको करना ये है कि फिर से जो है फ्रंट पेज यानी आपका जो लॉगिन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है वहाँ पे जाना है। जैसे हमने यहाँ पे 4 से 5 ट्रेड सेलेक्ट कर लेते हैं, ज़्यादा सेलेक्ट कर लेते हैं, मैकेनिकल वगैरह भी ले लेते हैं। मैकेनिकल हमने सबसे पहले ऑप्शन लिया था मैकेनिकल, ट्रैक्टर मैकेनिकल लिया था। उसके बाद में हमने डीजल मैकेनिकल भी हम ले लेते हैं और उसके बाद में जो है मैकेनिकल एंड ऑटो इलेक्ट्रिशियन भी हम ले लेते हैं। तो 10 भी ऑप्शन अगर आप लेते हो तो काफ़ी है, लेकिन उसके लिए बेहतर ये है कि आप कम से कम ऑप्शन ले और जो है अपने परसेंटेज के हिसाब से ही ऑप्शन सेलेक्ट करें। नहीं तो आपका परसेंटेज है 46 और 46 में आप लेना चाह रहे हैं क्या कंप्यूटर इंजीनियरिंग वगैरह, तो वो आपको नहीं मिलेगा। तो आपको वही लेना है जो आपके परसेंटेज को डिपेंड करता है। फिर आपको करना ये है कि उसके अंदर में नेक्स्ट बटन तो यहाँ पे एक्टिव नहीं हुआ, तो हमने सेकंड जो स्टेप है उस पर जाकर क्लिक करना है। और यहाँ पे हम लिस्ट भी चेक कर लेते हैं, लिस्ट के अंदर में और भी ऑप्शंस हमको नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो हमने जाना है नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर में जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है स्टेप सेकंड। स्टेप सेकंड पे हम क्लिक करेंगे और स्टेप सेकंड पे क्लिक करने के बाद में इस तरीके से आपको दिखाई देने लगेगा कि आपने जो ऑप्शन सेलेक्ट किए इतने इतने जो है आपके जो है 10 ऑप्शन आपने सेलेक्ट कर लिए हैं। अब उसमें से हमें जो है उसको रिमार्क देना है कि कौन से ऑप्शन को कौन सा नंबर देना है करके, तो वो हमने रिमार्क देने के लिए क्लिक कर लेना है कि हमको सबसे पहले ये लेना है, फिर ये लेना है, फिर वो लेना है। उसके बाद PDF पे क्लिक करेंगे तो जनरेट PDF option चालू हो जाएगा और आपका जो है PDF form निकलेगा जिसके अंदर में ऑप्शन आपको दिखाई देने लगेंगे। और उसके बाद में जो PDF किस तरीके से दिखता है वो भी हम देखेंगे। इस तरीके से आपका PDF दिखेगा। PDF download होने के बाद में कि ये आपने 10 ऑप्शन लिए थे और ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह इसकी डिटेल आपको वहाँ पे दिखाई देने लगेंगी। उसके बाद में जो है आपको option form के लिए वेट करना है जब तक कि आपका सिलेक्शन ना हो जाए। फिर मेरिट लिस्ट में आपका सिलेक्शन होगा और सिलेक्शन होने के बाद में जो है आपको ट्रेड जो है गवर्नमेंट की तरफ से मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप अपना फॉर्म option form भी भर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने ITI form और ITI form के ऑप्शन के बारे में देखी। अगर वीडियो आपको बेहतर लगा, अच्छा लगा हो या फिर कुछ इसके अंदर खामी लगी हो या कुछ प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर ले, और अगर आपको बहुत अच्छा लगा है तो इस सब्सक्राइब के साथ साथ में अपने दोस्तों को भी बता दें ताकि जो है InfoTech HUB channel का आपको बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मिल सके। InfoTech HUB channel पे आपको कंप्यूटर, मोबाइल और इंटरनेट से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें बताई जाती है और टेक्नोलॉजी की न्यूज़ेस दी जाती है। Thank you very much once again, thank you.